जब आपको आपका हक समय से ना मिल रहा हो तो आप उसे पाने के लिए लड़ भी सकते हैं और उसे छीन भी सकते हैं। ऐसा करने में कोई भी बुराई नहीं है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल परीक्षा किंग में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आयोग के बारे में जो किसी तरह विज्ञापन तो रिलीज़ कर देता है, लेकिन विज्ञापन जारी करने के बाद वो भूल ही जाता है कि उसने कब विज्ञापन को जारी किया था। और अगर उसे दो चार सालों में याद भी आ जाता है कि उसने कोई विज्ञापन रिलीज़ किया था तो धीरे धीरे किसी तरह एग्ज़ाम तो कंडक्ट करा देता है, लेकिन फिर वही हाल करता है। हमेशा की तरह एग्ज़ाम कंडक्ट कराने के बाद भी भूल जाता है कि उसे रिज़ल्ट भी डिक्लेयर करना होता है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जितने भी लोग हमारे चैनल पर वीडियो को वॉच करते हैं उनमें से 95 परसेंट लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ही नहीं किया है। मंडी परिषद का विज्ञापन जो 2018 में आयोग ने रिलीज़ किया था, लेकिन उसका फाइनल रिजल्ट आज तक नहीं घोषित कर पा रहा। पता नहीं ऐसी क्या दिक्कत आ चुकी है उसके पास कि सब कुछ करवाने के बाद सारी प्रक्रियाएँ जब पूरी हो चुकी हैं, लेकिन रिजल्ट उसे डिक्लेयर करने में बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो रही है। अब इसमें सरकार की नाकामी कही जाए या फिर आयोग की नाकामी कही जाए या फिर दोनों ही नाकाम साबित हो रहे हैं उत्तर प्रदेश के छात्रों को सरकारी नौकरी उपलब्ध करवाने में। तो ऐसे में इस आयोग का मतलब ही क्या रह जाता है जब वो कोई कार्य समय से करवा ही नहीं पा रहा है। जो लोग भी मंडी परिषद के रिजल्ट के आस में बैठे हैं बेचारे, कब तक वो ऐसे ही इंतज़ार करते रहेंगे घर पर बैठकर, क्योंकि उन्होंने जब इतनी मेहनत की है तो उसका रिजल्ट भी तो समय से आना चाहिए। ऐसे में आयोग की भी जिम्मेदारी बनती है कि सारी प्रक्रियाएँ समय से और रिजल्ट भी अपने समय से जारी करे। अगर इस आयोग को सबसे सुस्त आयोग कहा जाए तो इसमें कोई भी बेईमानी नहीं होगी, क्योंकि ये हमेशा अपनी कछुआ चाल के लिए ही जाना जाता है। पर कछुआ भी कभी-कभी समय पर पहुंच जाता है, लेकिन ये आयोग ऐसा है कि ये कभी समय पर नहीं पहुंच सकता। इस बहरे आयोग को तभी सुनाई देगा जब कुछ धमाका होगा। इसलिए मंडी परिषद के रिजल्ट के लिए बहुत ही विशाल धरना प्रदर्शन का आयोजन किया जा रहा है। ये धरना प्रदर्शन का अगर स्थान देखें तो UP triple S C pickup भवन लखनऊ के सामने ही आयोजित किया जाएगा। इस प्रदर्शन की जो तारीख होगी वो 26 अक्टूबर को पिकअप भवन के सामने ही आयोजित किया जाएगा। ऐसे में आप लोगों की भी जिम्मेदारी बनती है कि सभी लोग इस प्रदर्शन में शामिल हों और आयोग को हमारी शक्ति का भी पता चले कि सभी छात्र अब एकजुट हो चुके हैं बेरोजगारी के मुद्दे पर। जब हम लोग इतनी मेहनत करते हैं, एग्ज़ाम देते हैं, उसके बाद जब रिजल्ट नहीं मिलता तो हम लोगों के दिल पर क्या गुजरती है, ये बात अब आयोग को नहीं समझ में आ रही है। अभी भी समय है कि 26 अक्टूबर से पहले जल्दी से जल्दी मंडी परिषद का रिजल्ट घोषित कर दिया जाए, नहीं तो उसके बाद तो धरना प्रदर्शन की तैयारी तो पूरी ही हो चुकी है। ऐसे में जितने भी लोग लखनऊ या आसपास के जनपदों में रहते हैं उनके भी जिम्मेदारी बनती है कि जितने भी लोग पहुंच सकते हैं सब लोग UP triple S C pickup भवन के सामने लखनऊ में पहुँचें और आयोग को भी एहसास हो जाएगा कि हमने रिजल्ट न जारी करके बहुत बड़ी गलती की है। अब चुनाव को होने में तीन चार महीने बाकी हैं, अगर अभी भी रिजल्ट न जारी हुआ तो आगे तो बहुत बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी, क्योंकि आगे तो आचार संहिता भी लग जाएगी, उसके बाद नियुक्ति पत्र तो मिल ही नहीं सकता है। और आप लोगों को पता होगा UP triple S C PET का एग्ज़ाम जो 24 अगस्त को कंडक्ट हुआ था उसका भी रिजल्ट अभी तक नहीं जारी किया जा रहा है। तो ऐसे में अगर ये प्रदर्शन होगा तो इससे पेट के रिजल्ट पर भी बहुत बड़ा असर पड़ेगा और पेट का रिजल्ट भी समय से ही डिक्लेयर कर देगा आयोग। पेट के रिजल्ट के डिक्लेयर होने के बाद ही लेखपाल की वैकेंसी आएगी और समय से ही भर्ती प्रक्रिया पूरी हो सकती है। अगर इस महीने में पेट का रिजल्ट नहीं आ रहा है तो फिर आगे तो भर्ती प्रक्रिया में बहुत ही विलंब हो जाएगा और फिर ये सारी प्रक्रिया चुनाव के भेंट चढ़ जाएगी। अब जितने भी बेरोजगार छात्र हैं उनको एकजुट करने का समय आ गया है कि चुनाव से पहले सभी भर्तियां जितने भी लंबित पड़ी हुई हैं उनका निष्कर्ष निकाला जाए, जितने भी रिजल्ट अटके हुए हैं सबके रिजल्ट डिक्लेयर किए जाएं और सबके नियुक्ति पत्र भी दिए जाएं, क्योंकि हम लोगों ने बहुत समय तक इंतज़ार कर लिया है। अगर आपको इस प्रदर्शन से संबंधित कोई भी जानकारी प्राप्त करना है तो आप हमें कमेंट में लिख सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।